Hello friends, welcome to our channel Crypto with Vishal. आज का वीडियो गाइस sui airdrop का सेकंड वीडियो है। कल रात को ही मैंने टेलीग्राम पे भी पोस्ट डाला था कि जो हमारा sui का पहला वाला वीडियो था एयर ड्रॉप का, उसमें अगर कोई भी आपके क्वेश्चंस हैं मुझे आप वहां पे बताओ, उन सब के आंसर आज के वीडियो में हम लोग करेंगे। और उसी के साथ साथ जो sui के एयर ड्रॉप में टोकन मिले थे उनको कैसे यूएसडीटी में कन्वर्ट करना है, कैसे रिवॉर्ड वहां से लेना है, उसके बारे में भी आज के वीडियो में बात करेंगे। ये था गाइस वो लास्ट वीडियो जो जिसका मैंने लिंक दिया था। रियलिटी में गाइस कई चीज़ें इस वीडियो में हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस कर ली थी, लेकिन कुछ चीज़ों के क्वेश्चन हैं लोगों के अभी भी, उन सब के बारे में वन बाई वन आज के वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहला काम तो ये करेंगे कि जो स्वैप है इसका यूएसडीटी वाला वो कैसे चलेगा वो एक बार मैं आप लोगों को बता दूं। अगर आप लोगों ने अभी तक जो sui airdrop में पार्टिसिपेट ही नहीं लिया था तो यार मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि ले लो। देखो आसान है, पूरा का पूरा चीज़ें मैंने एक्सप्लेन करी हैं और कुछ यूज़र ऐसे हैं जिन्होंने ढाई तीन हज़ार तक टोकन जो टेस्टनेट में है वो यहाँ से लिए हैं। तो कुछ लोगों का बोलना है यार ये तो प्रोसेस ही बहुत कॉम्प्लिकेटेड है यार, थोड़ा सा काम करना है, कुल मिला के वॉलेट इंस्टॉल करने हैं और उसके थ्रू टोकन वहाँ से लेने हैं। ओवरव्यू मैं दे दे रहा हूँ खाली आपको, दो वॉलेट आपको लेने हैं, sui वॉलेट और स्वीट वॉलेट, दोनों का मैं एक्सटेंशन का लिंक आपको दे दूंगा। एक क्वेश्चन सबसे पहले मैं क्लियर कर दूं जो लोगों को आ रहा था मोबाइल पे नहीं चल रहा यार, मैंने क्लियर कट बोला है था लास्ट वीडियो में, कीवी ब्राउजर को इंस्टॉल करो, उसके थ्रू चलाओगे मोबाइल पे भी बराबर चलेगा। तो भाई आधे लोगों ने मुझे लगता है वो बात ही नहीं सुनी है, और जिन्होंने भी सुनी थी उन्होंने मोबाइल पे ही हज़ार हज़ार टोकन जो है यहाँ पे निकाल लिए। पर हाँ, जो लैपटॉप पे थे उन्होंने डेफिनेटली ज़्यादा जो टोकन है यहाँ पे लिए हैं। तो इधर चलते हैं सबसे पहले तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ये वेबसाइट का लिंक भी मैं आपको दे दूंगा। तो यहाँ पे कनेक्ट वॉलेट का ऑप्शन है, सबसे पहले अपना जो वॉलेट है वो आप कनेक्ट कर लें। यहाँ पे ये दो वॉलेट हैं जिनको हमें कनेक्ट करना है, तो मैं आ जाता हूँ sui वॉलेट पे। हमारे थोड़ा सा टाइम लगेगा, तब तक एक और चीज़ मैं क्लियर करता हूँ। कई लोगों ने ये भी क्वेश्चन करे हैं कि यार जो sui वॉलेट को स्वीट वॉलेट के अंदर की एक्टिविटीज़ है जब उनको परफॉर्म करते हैं, कई बार चल रहा है कहीं नहीं चल रहा, क्या फ़ायदा। तो यही गेम है, ये दोनों चीज़ें जो है गाइज अभी यहाँ पे टेस्टनेट पे है, टेस्टिंग चल रही है, इनकी टेस्टिंग चल रही है, इसी वजह से वो आपको एयर ड्रॉप दे रहे हैं यहाँ पे कि आप आओ उनको टेस्ट करो। और आपका यही क्वेश्चन है कि यार ये तो चल ही नहीं रही है, ये चल नहीं रही है, इसी को आपको टेस्ट करना है, इसी चीज़ का एयर ड्रॉप है यहाँ पे। दूसरी चीज़, ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करिएगा कि आप जो टोकन ले रहे हैं ना गाइज वो टेस्टनेट में लीजिएगा। मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे, उसको टेस्टनेट पे लेना। 24 मेरे पास डेवनेट पे पड़े हुए हैं यहाँ पे, लेकिन अगर मैं टेस्टनेट पे जाऊंगा ना तो उस पर कम है काफ़ी। उस पर मेरे फिलहाल अभी यहाँ पे 4.98 पड़े हैं, जिसमें से कुछ स्टेक भी मैंने करा हुआ। एक बार एक देख लेते हैं भाई, शायद एक टोकन मिल जाए हमें। तो देखो एक और मिल गया यहाँ पे, एक और देखेंगे, मेरे ख्याल से अब देगा नहीं है। चलो एक और दे दिया इसने, टेस्टनेट पे ही दे रहा है ये हमें सारे के सारे, दो मिल गए, एक और देख लेते हैं। तो कई अलग क्वेश्चन थे कि यार ये तो चलता ही नहीं है। यार थोड़ा पेशेंस रखो, हम लोगों का क्या बोलना है कि जैसे ही हम क्लिक करें वैसे ही चल जाए। यार टेस्टिंग के लिए ये सब चीज़ें यूज़ हो रही हैं, अगर टेस्टिंग में ही सारी की सारी चीज़ें चल गई तो फिर उनका टेस्ट कराने का क्या फ़ायदा होगा ना आपको। चलो तो यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले मैं यूएसडीटी के बारे में आपको बता रहा हूँ। देखो इतने आ गए, तो मैं क्या करता हूँ इसमें से दो जो थे टोकन उनको स्वैप कर लेता हूँ यहाँ पे यूएसडीटी में। अगेन ध्यान रखना, कुछ चीज़ें चलेंगी कुछ नहीं चलेंगी। करेंटली एक sui की वैल्यू आ रही है 24 यूएसडीटी, कल तक ये 350 तक मैंने देखी है। हुआ क्या, जैसी आई लोगों ने स्वैप करना शुरू कर दिया, वैल्यू खत्म हो गई। एक और चीज़ ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से, ये जो आपको अभी यूएसडीटी मिल भी रहा है ना, मैं एक को स्वैप कर लेता हूं, ये जो यूएसडीटी मिल रहा है ये एक्चुअल यूएसडीटी नहीं है। स्वैप पे क्लिक करा, पॉपअप खुलेगा, अप्रूव के बटन पे क्लिक करना, हो सकता है स्वैप हो, हो सकता है स्वैप ना हो, एरर आ गई यहाँ पे। अगेन ये जो यूएसडीटी मिलेगा ये रियल नहीं है, हमें सारी चीजें करनी है पर पता नहीं, हो सकता है जब ये फाइनल इनका मेन नेट आए, अभी सब टेस्टिंग चल रही है, हो सकता है जब मेन नेट आए तो वो टाइम पे ये बोल दें जितने टेस्ट नेट में टोकन रखे हैं वो आपके एक्चुअल टोकन हो गए। अब आप समझो अगर मुझे छह sui भी मिले और जैसा कल रात को इन्होंने दिखाया था साढ़े तीन सौ यूएसडीटी का एक टोकन था, तो आप मल्टीप्लाई कर लो, या फिर पता नहीं वो कल को ये बोल दें कि जितने भी यूएसडीटी आपने स्वैप करे हैं वो सारे यूएसडीटी आपके हो गए। तो क्या आगे जाके एग्जैक्ट चीज़ होगी वो फिलहाल हमें नहीं पता है, तो जितनी मिल रही है उसको चेक कर लो। अब देखो मैंने एक बार स्वैप करा नहीं हुआ, एक वॉलेट में मैंने कल रात को टेस्टिंग मारी थी, वो टाइम पे 285 के अराउंड जो वैल्यू थी sui की, उस यूएसडीटी से मैंने दो मारे थे, वो मुझे मिल गए थे। अब कर रहा हूँ मैं, यहाँ पे नहीं हो रहा है, थोड़े से बार देखेंगे होगा या नहीं होगा। अगेन ये सब टेस्टिंग चल रही है, टेस्टिंग, कोई भी चीज़ अभी तक मेन नेट पे नहीं गई है, कोई भी चीज़ अभी तक लाइव नहीं हुई है, इस वजह से कभी चीज़ें चल रही हैं कभी चीज़ें नहीं चल रही। अगेन ये एरर आ गई है यहाँ पे, तो ये लिंक दे दूंगा, इससे अपने यूएसडीटी जो आए हैं उसको आप क्लेम करो, टेस्ट कर सकते हो। अगेन कुछ एक्टिविटीज़ अभी तक नहीं चल रही थी, वो एक्टिविटीज़ यहाँ पे लाइव हो गई हैं, जैसे कि डोमेन बाय वाला जो काम था वो अभी तक नहीं चल रहा था। डोमेन के लिए अगर आप यहाँ पे डेवनेट पे आओगे, ऐप्स में आओगे, इधर चलेंगे, तो मैंने भी यहाँ से एक डोमेन मेरा बाय कर लिया था, एक अभी मैं बाय करके देख ले रहा हूँ। पहले जो डोमेन बाय में एरर आ रही थी, Vishal I am विशाल क्रिप्टो, एक डोमेन मैंने ले लिया यहाँ से। और एक और चीज़ ध्यान रखना, ये जो डोमेन भी हमें मिल रहे हैं ना, ये डोमेन हो सकता है जब मेन नेट लाइव वो सब उड़ जाएंगे हमारे यहाँ से। आपको अगर याद होगा तो अभी तक जब हम यहाँ आते थे एरर आ जाती थी, अभी एरर नहीं आ रही है। थोड़ी देर बाद ये ट्रांजैक्शन चलेगा, बटन आ जाएगा, क्लिक करेंगे, वॉलेट से कनेक्ट करेगा और ये डोमेन जो है आपको मिल जाएगा। ये देखो आ गया, रजिस्टर नाउ पे क्लिक करते हैं, पॉपअप खुला, उसने अप्रूव के लिए बोला और सॉरी गलत मैंने कर दिया, हाँ अच्छा अप्रूव कर देते हैं इसे। तो देखो सक्सेसफुल हो गया। यहाँ पे अभी तक ये चीज़ नहीं चल रही थी, तो क्या है ये चीज़ों को चला रहे हैं और धीरे धीरे उसको लाइव मोड में लेके आ रहे हैं। दो डोमेन मैंने यहाँ पे बाय करे हैं, दोनों के दोनों मुझे यहाँ पे मिल गई हैं। एक मैंने कल ट्राई किया था crypto with Vishal dot move नाम से, एक मैंने अभी ट्राई करा है ये वाला। मैनेज पे जाके देखते हैं एक बार क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। तो इस तरीके से ना आप टेस्टिंग करो, हो सकता है किसी दिन चीज़ें चल रही होंगी, हो सकता है किसी दिन नहीं चल रही होंगी। तो पांच क्वेश्चंस जो मैं अभी यहाँ पे करने वाला हूँ, जो सबसे ज़्यादा लोगों ने पूछे, सबसे ज़्यादा तो था मोबाइल पे नहीं चल रहा। भाई पहले भी आंसर दिया था और फर्स्ट वीडियो में भी बोला था मैंने, कीवी ब्राउज़र का आप यूज़ करो। दूसरी चीज़, क्या टोकन लेने हैं, क्या खाली बटन पे क्लिक करते रहना है? नहीं भाई, ये टोकन आपको इसलिए दे रहे हैं जिससे कि आप इनकी चीज़ों को टेस्ट कर सको। तो टेस्ट ही नहीं करोगे तो चीज़ें कहाँ मिलेंगी। अगेन यहाँ पे 3.99 है, बटन पे क्लिक करते हैं, एयर ड्रॉप हमें नहीं मिला। अब क्या करना है, इधर इनकी बहुत सारी एक्टिविटीज़ हैं, सारी एक्टिविटीज़ पे जाओ, चेक करो, जो एक्टिविटीज़ चला पा रहे हो वो एक्टिविटीज़ आप चला लो यहाँ पे। दूसरी चीज़, क्या ये जो टोकन मिल रहे हैं ये सब रियल टोकन है? नहीं, ये रियल टोकन नहीं है, पर इसका डिस्ट्रीब्यूशन किस बेस पे होगा उस बारे में फिलहाल के लिए कोई आइडिया नहीं है। क्या ये यूएसडीटी जो यहाँ मिल रहे हैं रियल है? नहीं, वो रियल नहीं है, पर क्या पता आपको उसका 50% दे दें, आपको पूरा दे दें, कितना दे पता नहीं। तो एटलीस्ट चीज़ों को टेस्ट आप यहाँ पे करते रहो। और कुछ के क्वेश्चन यहाँ भी आए कि डिस्कॉर्ड में अकाउंट कैसे बनाना है। यार जैसे आपने टेलीग्राम पे अकाउंट बनाया था, आप फेसबुक पे अकाउंट बनाते हो, उसी तरीके से आप डिस्कॉर्ड पे अकाउंट बना सकते हो। अब अगर यहाँ भी किसी की प्रॉब्लम है कि यार डिस्कॉर्ड पे अकाउंट कैसे बनाना है वही मुझे नहीं पता है, तो यार यूट्यूब पे सर्च कर लो how to create account in Discord, वहाँ से आपको समझ में आ जाएगा। अब इतनी छोटी से काम के लिए तो हम नहीं कर सकते कि डिस्कॉर्ड पे भी अकाउंट कैसे बनाना है वो मैं आपको बताऊँ, तो आप यूट्यूब पे सर्च कर लो इस चीज़ को और उसको आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। डिस्कॉर्ड पे जाके क्या करना है वो मैंने इस वीडियो में आपको एक्सप्लेन किया था, वो काम आप वहां से देख के कर सकते हो। तो I hope जो भी क्वेश्चन थे आपके sui airdrop से रिलेटेड वो सारे के सारे यहाँ पे क्लियर हुए होंगे। ये लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे डाल दूंगा और बाकी भी सारे डाल दूंगा, कीवी ब्राउजर का भी डाल दूंगा, sui वॉलेट का, स्वीट वॉलेट का, सारे के सारे मैं डाल दूंगा। जितनी ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें टेस्ट कर पाते हो इन सब चीज़ों से उतनी करो, जिससे जब भी इनका मेन नेट आएगा, एक्सपेक्टेड वो Q2 है, Q2 का मतलब क्वार्टर टू है, जो उम्मीद है क्वार्टर टू में ही हम लोग चल रहे हैं, तो ये मई में आएगा, जून में, जुलाई में या Q3 तक भी मूव हो जाए। इसके बाद में फ़िलहाल कोई भी कंफर्म डेट अभी तक नहीं आई है। जब तक नहीं आई है टेस्ट करो, और बहुत ज़्यादा नहीं है, हार्डली अगर पाँच मिनट भी आप अपना लगाओगे तो आप चीज़ों को यहाँ पे आसानी से टेस्ट कर सकते हो। तो ये था गाइस वीडियो। आई होप सारे के सारे क्वेश्चन आपके sui airdrop के क्लियर हुए होंगे। अगर अभी भी कोई डाउट है, क्वेश्चन है, वीडियो के कमेंट बॉक्स पे आप मुझे बताओ। एक और वीडियो बना लेंगे हम जहां पे वो भी जो क्वेश्चन होंगे आपके कर लेंगे, पर एटलीस्ट एक बार खुद से आप ट्राई करके देखो। और अगर ये डिस्कॉर्ड जैसे क्वेश्चन है तो प्लीज़ यूट्यूब पे सर्च करो और अकाउंट आप अपना बना लो। तो ये था गाइस वीडियो। अगर सारे के सारे क्वेश्चंस आपके जो भी डाउट थे वो क्लियर हुए हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और आपके जो भी क्रिप्टो कम्युनिटी के फ्रेंड्स हैं उनको एक बार ज़रूर शेयर करिएगा कि उनके भी जो डाउट हैं sui के वो यहाँ से क्लियर हो जाए। तो ये था guys video. Thank you friends.